साथियों नमस्कार, मैं राम प्रताप सिंह कुशवाहा, हमारे चैनल ज्ञान एंड नॉलेज में आपका सादर अभिनंदन है, स्वागत है। हमारे चैनल के द्वारा ये वर्ष 2023 में रक्षाबंधन के पावन दिवस पर प्रतियोगिता कराई गई, रक्षा से ही रक्षा। देखिए, बहुत अच्छा अच्छा टाइटल है, रक्षा से ही रक्षा होगी। यानी आप प्रकृति पेड़ पौधों की रक्षा करेंगे तो प्रकृति आपकी रक्षा करेगी। हमारा चैनल विशेषकर प्रकृति, पर्यावरण, एनवायरनमेंट आदि के संरक्षण व संवर्धन हेतु जागरूकमय कार्य करता है और उसी के जन जागरण हेतु यह परीक्षा का आयोजन प्रतिवर्ष किया जाता है। ये छठवां आयोजन है। इस ऑनलाइन परीक्षा में हर वर्ष प्रतिवर्ष प्रतिभागी गणों की संख्या बढ़ रही है निरंतर, और बहुत ही उत्साह है बच्चों में, विशेषकर बच्चों में। और सभी लोग निर्धारित समय में समय देते हैं, अपना उत्तर देते हैं और उनका फिर मूल्यांकन किया जाता है वरीयता क्रम में। यदि आप शामिल नहीं हो पाए हैं तो ये एक शॉर्टकट परीक्षा का एक फार्मूला तैयार किया गया है, आप इसमें अवश्य भाग लीजिए। और अब ये आ, मैं इनको जो 18 प्रश्न हैं इस परीक्षा में, उनको मैं एक एक करके आपको अवगत करा रहा हूँ। आप एक एक करके भी उसमें एक प्रश्न का उत्तर देकर भी आप परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। ये आपके लिए एक सुनहरा अवसर है। इस तरह सिर्फ आप परीक्षा में ही शामिल नहीं होंगे, बल्कि आप प्रकृति, पर्यावरण, पेड़ पौधों के संरक्षण के एक महान योद्धा बनेंगे। आपको हमारी संस्था के द्वारा एक प्रमाण पत्र और पुरस्कार से भी अलंकृत किया जाएगा। तो चलिए अब प्रश्न नंबर
प्रश्न नंबर चार, वर्तमान सत्र 2022 और 2023 में भारत के किस राज्य ने 36 करोड़ 15 लाख पौधों को लगाने का लक्ष्य रखा है? भारत के किस स्टेट ने रखा है? तथा इसी के साथ किस राज्य ने सौ वर्ष से, सौ वर्ष से अधिक दुर्लभ चार सौ, नौ सौ अड़तालीस वृक्षों को राज्य धरोहर विरासत वृक्ष चयनित किए हैं? ये तो आपको बताना है कि किस राज्य ने ये किया, ये एक सराहनीय काम किया है कि वृक्षों की याद आ गई और पुराने वृक्षों को जो पूरी तरह से ऑक्सीजन देते हैं, प्राणवायु जो हमारे लिए बहुत आवश्यक है, उनको संरक्षित कर दिया, जिससे लोगों को मोटिवेशन भी प्राप्त हो सके। ये तो सराहनीय कार्य है। सभी भारत के सभी, क्या दुनिया के सभी राज्यों को ये काम करना चाहिए। अच्छा, इसके अतिरिक्त दूसरा क्वेश्चन इसी में शामिल है। इसके अतिरिक्त देश के किस राज्य ने वृक्षों के संरक्षण के लिए यह नीति बनाई है कि राज्य में नवजात बच्चा बच्चा पैदा होते ही उस बच्चे के नाम से सौ वृक्ष लगाए जाएंगे? भाई बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए, हमारा जो चैनल है या जो हमारी संस्था है वो प्रकृति, पर्यावरण, पेड़ पौधे, जड़ी बूटी, आयुर्वेद और अपने पुराने वैज्ञानिक ज्ञान को जो है जन जन में पहुँचाने के लिए कटिबद्ध है। आप भी उसके अंशधारक बनिए और इन प्रश्नों के उत्तर दीजिए और आनंद लीजिए।
देखिए, आप कभी चिंतन करिए, मनन करिए, विचारण करिए कि आज दुनिया के सामने सबसे बड़ी समस्या क्या है। सबसे बड़ी समस्या सेकंड वर्ल्ड वार हुआ, थर्ड वर्ल्ड वार हुआ, या यूक्रेन रूस युद्ध हो रहा है, ये सब नहीं है, ये तो नगण्य है, ये तो होते ही रहते हैं दुनिया में। सबसे बड़ी समस्या आ रही है जलवायु परिवर्तन की, क्लाइमेट चेंजिंग की, जो मानव के हाथ में नहीं है। सिर्फ मानव असहाय होके अपनी दुर्गति, अपनी दुर्दशा और अपना प्रकोप प्रकृति का देख सकता है, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकता अगर आप सचेत नहीं हुए। और अगर आप सचेत हुए, जागरूक हुए, सरकारों को आपने आवाज़ देकर जागरूक किया, एक तरह से आपको क्रांति लाना पड़ेगी। तो जन जन को जागरूक करना आवश्यक है और ये उसी का एक उपक्रम है। आप भी इसमें शामिल होइए, अवश्य शामिल होइए, बच्चों को शामिल कराइए, परीक्षा के डर से दूर भागिए। जो डर आपने व्याप्त कर दिया है इसको सरल बना के आप इसमें शामिल होइए तो आपके बच्चे भी फिर और आगे अच्छा से अच्छा कार्य करेंगे और प्रकृति के बारे में जागरूक होंगे। धन्यवाद।